त्सो चर्चा में क्यों? क्या है झील का सामरिक महत्व? पैंगोंग त्सो झील के बारे में जानें।
नमस्ते, मैं हूं अभिनय आकाश और आप देखना शुरू कर चुके हैं Prabhasakshi का खास कार्यक्रम मोस्ट रिलायबल इंफॉर्मेशन यानी MRI.
वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी line of actual control LAC के पास चीन की हिमाकत बढ़ती ही जा रही है। कभी उसके हेलीकॉप्टर आते हैं तो कभी उसके सैनिक पैंगोंग झील में कारस्तानी कर जाते हैं। लेकिन चीन की इस तरह की हरकतों की कहानी कोई नई बात नहीं, बल्कि वर्षों पुरानी है। उन्नीस सौ बासठ से लेकर 2021 तक में कई मौके पर वो अपनी कारगुजारियों से बाज नहीं आया, लेकिन हर बार उसे मुंह की खानी पड़ी है। पूर्वी लद्दाख, जहां चीन और भारत एलएसी के बहुत करीब दोनों तरफ से नजरें गड़ाए बैठे हैं। पैंगोंग लेक से एक बहुत ही बड़ी खबर सामने आई। डोमिनिक साइमन एक भौगोलिक इंटेलिजेंस एक्सपर्ट हैं। उन्होंने इस इलाके के सैटेलाइट से खींची गई तस्वीरों को देखकर बताया कि चीन अपनी सीमा की तरफ ही पैंगोंग लेक के सबसे नजदीकी इलाकों को जोड़ने के लिए पुल बना रहा है। उस पुल के तैयार होते ही चीन जब भी जरूरत पड़े पैंगोंग लेक के दक्षिणी किनारे पर फौरी तौर पर सैन्य असला तैनात करने में सफल हो जाएगा। ये इलाका उन्नीस सौ अट्ठावन से ही चीन के कब्जे में है। इस पुल को बनने से अब दोनों छोरों के बीच दूरी 200 किलोमीटर से घटकर 40 से 50 किलोमीटर हो जाएगी। इससे चीनी सेना एलएसी पर कम से कम समय में पहुंच सकेगी। ऐसे में आइए आज के विश्लेषण में आपको बताते हैं कि भारत और चीन के बीच पैंगोंग लेक पर क्या विवाद है, पैंगोंग झील का इलाका कौन सा है और इस झील का सामरिक महत्व क्या है। भारत और चीन सीमा की लंबाई। भारत चीन के साथ 3488 किलोमीटर लंबी भूमि सीमा साझा करता है। ये सीमा जम्मू और कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश से होकर गुजरती है। चीन अरुणाचल प्रदेश के 90,000 वर्ग किलोमीटर के हिस्से पर दावा करता है। इसके अलावा Ladakh का करीब अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर का हिस्सा चीन के कब्जे में है। उन्नीस सौ तिरसठ में पाकिस्तान ने एक समझौते में पीओके का 5180 वर्ग किलोमीटर चीन को दे दिया। कुल मिलाकर भारत के 43,180 वर्ग किलोमीटर पर चीन का कब्जा है। 1914 में जब भारत में ब्रिटिश शासन था और तिब्बत सरकार के साथ शिमला समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे, ब्रिटिश सरकार ने के एक प्रशासक सर हेनरी मैकमोहन तिब्बत सरकार के प्रतिनिधि के साथ समझौता करने वाले व्यक्ति थे, जिनके नाम पर तिब्बत और भारत की सीमा को मैकमोहन लाइन का नाम दिया गया था। लेकिन चूंकि चीन तिब्बत को स्वायत्त नहीं मानता, इसलिए उसने तिब्बत सरकार द्वारा हस्ताक्षर किए समझौते को भी कभी नहीं माना। चीन ने कहा कि अरुणाचल तिब्बत का दक्षिणी हिस्सा है। चीन ने कहा था कि तिब्बत पर उसका कब्जा है, इसलिए अरुणाचल भी उसका हुआ। भारत और चीन बॉर्डर कुल लंबाई 3488 किलोमीटर, जम्मू कश्मीर पंद्रह सौ संतानवे किलोमीटर, अरुणाचल प्रदेश ग्यारह सौ छब्बीस किलोमीटर, सिक्किम 200 किलोमीटर, उत्तराखंड 345 किलोमीटर, हिमाचल प्रदेश 200 किलोमीटर। पैंगोंग झील के बारे में जानें। पैंगोंग त्सो का अर्थ है उच्च घास भूमि पर झील। यह Ladakh में लगभग तैंतालीस सौ पचास मीटर की ऊंचाई पर स्थित लैंड लॉक्ड झील है। यह विश्व में सबसे ऊंची खारे पानी की झील है। सर्दी के मौसम में इस झील का पानी जम जाता है। झील का एक तिहाई भाग भारत के पास है और दो तिहाई भाग चीन के नियंत्रण में है। इसके पश्चिमी भाग को 45 किलोमीटर क्षेत्र भारत के नियंत्रण में आता है, जबकि शेष चीन के नियंत्रण में है। एलएसी रेखा झील के मध्य से होकर गुजरती है। दोनों देश विभिन्न क्षेत्रों में एलएसी के सटीक लोकेशन पर सहमत नहीं हुए। एक महत्व। पैंगोंग त्सो झील चुशूल घाटी के रास्ते में आती है। चुशूल केंद्र शासित प्रदेश Ladakh के लेह जिले का एक गांव है जो चुशूल घाटी में स्थित है। चीन चुशूल का प्रयोग भारत के अधिकृत क्षेत्र में घुसने या आक्रमण के लिए कर सकता है। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चीन ने चुशूल में बड़ा आक्रमण किया था। भारतीय सेना ने चुशूल घाटी के रेजांगला से वीरतापूर्वक लड़ा था। रेजांगला कुमाऊं रेजिमेंट के तेरह कुमाऊं दस्ते का अंतिम मोर्चा था, जिसका नेतृत्व मेजर शैतान सिंह ने किया था और शहीद हो गए थे। रेजांगला चुशूला घाटी के दक्षिण पूर्व छोर पर स्थित एक दर्रा है। भारत चीन के बीच एलएसी विवाद। Ladakh में भारत और चीन के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी एलएसी है। ये एलएसी पैंगोंग झील से होकर गुजरती है। पैंगोंग लेक की लंबाई एक सौ पैंसठ किलोमीटर है। ये बेहद सुंदर झील पर्यटकों के लिए बेहद आकर्षक का केंद्र है। थ्री इडियट फिल्म के क्लाइमेक्स को यहाँ फिल्माए जाने से ये भी पॉपुलर हुई थी। 135 किलोमीटर लंबी इस झील का दो तिहाई हिस्सा चीन के पास है और एक तिहाई यानी तीन से चार, तीस से चालीस किलोमीटर भारत के पास। तिब्बत की राजधानी ल्हासा यहाँ से करीब डेढ़ हजार किलोमीटर की दूरी पर है, तो चीन की राजधानी तीन हजार छह सौ किलोमीटर। भारत और चीन के बीच मई जून महीने में हुए झड़प झील के उत्तरी इलाके में हुआ। पैंगोंग लेक से सटी आठ पहाड़ियाँ हाथ की उंगलियों के आकार की है। इन पहाड़ियों को फिंगर एरिया कहा जाता है। एक से लेकर चार नंबर तक की फिंगर पर भारत का अधिकार है, जबकि पाँच से आठ तक पर चीन का कब्जा। मई में जब चीन फिंगर फोर की तरफ आ गया तो यहीं से झगड़ा शुरू हुआ। यह तो पैंगोंग झील के उत्तर के झगड़े की बात हुई, लेकिन झील के दक्षिणी इलाके में भी कुछ हो रहा था। पैंगोंग झील के दक्षिणी किनारे के पास ही चुशूल है, वहां से थोड़ी दूर पर रेजांगला है। भारतीय सेना के बयान के अनुसार पैंगोंग त्सो एरिया में उनतीस तीस अगस्त की दरमियानी रात को पीएलए के सैन्य दलों ने उस सहमति का उल्लंघन किया जो पूर्वी Ladakh में जारी तनाव के दौरान सैन्य एवं कूटनीतिक बातचीत सैन्य एवं कूटनीतिक बातचीत के दौरान बनी थी। सेना अलर्ट पर थी, इसलिए चीन की ये कोशिश कामयाब नहीं हो पाई, जिसके बाद चीन तो जैसे बौखला सा गया। कोई भी बयान दिए गए तो भारत तो हमारे इलाके में घुस गया, पहले की सहमति और करार को भी तोड़ दिया। भारतीय सेना ने रणनीतिक इतिहास के सबसे अहम ऊंची चोटियों पर कब्जे में ले लिया। यह सब हुआ चुशूल सेक्टर में, जहां रेजांगला, रेजांगला और ब्लैक टॉप है। भारतीय चीन के अवैध कब्जे को नहीं मानता। चीन जिस क्षेत्र पर पुल बना रहा है वहां उसने उन्नीस सौ साठ के करीब से कब्जा किया हुआ है। भारत सरकार ने कहा कि चीन वह कहाँ पुल बना रहा है, वह साल 1960 से उसके कब्जे में है। विदेश मंत्रालय हाल में कहा कि जैसा कि आप भलीभांति जानते हैं कि भारत ने इस अवैध कब्जे को कभी स्वीकार नहीं किया है। विशेषज्ञों का कहना है कि चीन दूर की सोच रहा है और नए निर्माण से यह पक्का कर लेना चाह रहा है कि पैंगोंग के दक्षिणी किनारे पर भारतीय सेना का मुकाबला करने के लिए एक से ज्यादा रास्तों के विकल्प उसके पास मौजूद हो। इसके साथ साथ उसने हेलीपोर्ट, मिसाइल साइटों और सैनिकों के रहने की जगह भी बनाई।
भारत ने भी की पूरी तैयारी। चीन की तरह भारत ने भी पूर्वी लद्दाख के सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण इलाके में नई सड़कें, सुरंगें और अंडरग्राउंड हथियार बनाए। इसके साथ ही भारत ने युद्ध की स्थिति में इस्तेमाल किए नए उपकरण भी तैनात किए। बता दें कि चीन ने कई बार भारत द्वारा एलएसी में अपने तरफ किए गए निर्माण का जबरदस्त विरोध किया है और तोड़फोड़ की हरकत भी की है, लेकिन एलएसी के अपनी तरफ उसे निर्माण करने में कुछ भी गलत नहीं दिखाई देता। यह दोहरा मापदंड अंतर्राष्ट्रीय कायदे कानून से मेल नहीं खाता। साल 2020 के बाद से दोनों देशों ने पचास पचास हजार से ज्यादा सैनिक उत्तर में देपसांग से लेकर दक्षिण में डेमचौक तक बर्फीली पहाड़ियों पर तैनात कर रखे हैं। पूर्वी लद्दाख में कम से कम 12 जगहों पर दोनों देशों के बीच विवाद होने की बात कही जाती है।
के लिए इजाजत। ऐसी रिपोर्ट्स को देखने के लिए Prabhasakshi के साथ लगातार बने रहे। वीडियो को देखने के लिए फेसबुक और ट्विटर पर हमें फॉलो करें, यूट्यूब पर Prabhasakshi को सब्सक्राइब करें।